बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम मनी सप्लाई का प्रोसेस पिछले लेक्चर से डिस्कस करते आ रहे हैं और उस प्रोसेस में हमें पता है तीन प्लेयर्स इन्वॉल्व हैं। पहला प्लेयर Central Bank है और Central Bank के मनी सप्लाई से रिलेटेड हर ऑपरेशन का उसके Balance sheet पे फर्क पड़ता है। Balance sheet क्या होती है? एसेट्स और लाइबिलिटीज, और Central Bank की एसेट्स और लाइबिलिटीज क्या होती हैं उसका एक ओवरव्यू हमने ले लिया पिछले लेक्चर में। अब हम डिटेल्स में जाते हैं कि Central Bank की जो लाइबिलिटी साइड है, यानी कि Balance sheet की एक साइड, उस साइड पे कौन कौन से आइटम्स होते हैं। तो उसके लिए जो आइटम्स हैं उनमें एक डेफिनेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आपके सारे मनी सप्लाई प्रोसेस में काम आएगी, और वो है मॉनेटरी बेस और high powered money. This is liability. High powered money या मॉनेटरी बेस लाइबिलिटी होती है। अब किसकी लाइबिलिटी है ये उसके नीचे डिटेल दी हुई है और आपको क्लियर होना चाहिए हम Central Bank की लाइबिलिटी से कंसर्न, लेकिन हाई पावर्ड मनी या मॉनेटरी बेस जिसको हम कहने लगे हैं इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर दो तरह की लाइबिलिटीज शामिल है। एक होती हैं सेंट्रल बैंक्स मॉनेटरी लाइबिलिटीज जो कि Currency in Circulation और रिजर्व्स की फॉर्म में है, और रिजर्व और Currency in Circulation को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और ज्यादा डिटेल में अब डिस्कस करने जा रहे हैं इस लेक्चर में। और एक लाइबिलिटी जो इसके अंदर आ रही है वो है ट्रेजरीज मॉनेटरी लाइबिलिटी, यानी कि जो गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट की होगी लाइबिलिटी, जिसमें हम पिछले एक लेक्चर में ये डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें सब्सिडरी कॉइन्स होते हैं, यानी कि जो डेसिमल कॉइन्स कहलाते हैं, पचास पैसे का कॉइन या ऐसा। तो हमने ये भी एक लेक्चर में देखा कि इसकी वैल्यू निग्लिजिबल होती है टोटल मनी के अंदर, तो हम इसे सेफली इग्नोर कर सकते हैं। जब इसे इग्नोर करेंगे तो बाकी तो फिर Central Bank की लाइबिलिटीज ही रह गई। और Central Bank की लाइबिलिटीज में क्या क्या है? Currency in Circulation है और रिजर्व्स हैं। तो ये याद रखना है कि अब जब हम मॉनेटरी बेस कहें या हाई पावर्ड मनी कहें या इवन कई जगह पे रिजर्व मनी भी कहेंगे, वो भी इसका तीसरा नाम है, उससे मुराद हमारी Central Bank की लाइबिलिटीज होंगी। जो बाकी माइनर लाइबिलिटीज हैं उनको हमने इग्नोर कर देना है, लेकिन पहले मैंने आपको कॉन्सेप्ट दे दिया कि वो इसमें शामिल होती है। अब इसमें Central Bank की मॉनेटरी लाइबिलिटीज में सबसे पहला नंबर आता है Currency in Circulation. और ये मैं हमें ऑलरेडी पता है कि Currency in Circulation किसको बोलते हैं। ये हम पहले एक लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि this is currency held by public.
बैंक्स जो मनी होल्ड करते हैं, जैसे एटीएम मशीन में मनी पड़ी है, करेंसी है, या कमर्शियल बैंक के वॉल्ट्स में जो पड़ी है, वो इसका पार्ट नहीं हो, वो किसी और आइटम का पार्ट है, वो आगे डिस्कस होगा। तो Currency in Circulation पहला पार्ट है किस चीज का? Central Bank की लाइबिलिटीज का। अब सवाल ये है कि क्या Currency Central Bank की लाइबिलिटी होती है? मैंने आपको पहले एक लेक्चर में ये बता दिया कि ये लाइबिलिटी इसलिए होती है कि ये नोट के ऊपर स्टेटमेंट होती है और उस स्टेटमेंट का जो फाइनेंस में टर्म चलती है उसे कहते हैं आई ओ यू, यानी कि मैं पेबल हूं, मैंने इतना आपको पे करना है, आई ओ यू। और ओ यू का मतलब ये हो गया कि Central Bank ये खुद स्टेट कर रहा है कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूं कि अगर आप ये नोट मेरे पास लेके आ जाएंगे तो मैं इसके बदले आपको कंपेंसेट करूंगा। वो मैंने पहले भी बताया, वो नोट्स की ही टर्म में होगा, गोल्ड की टर्म में नहीं होगा। ये हो गया, ये लाइबिलिटी समझ आ गया क्यों है? लाइबिलिटी इसलिए है कि ये उस नोट की स्टेटमेंट बताती। और सीधी सी बात है, आप अपना कोई नोट लेके जाएं, हो जेन्युइन, यानी कि कोई आ, गलत नोट ना हो, जो जनरली Central Bank ने इशू किया हो, वो आप नोट मार्केट में लेके जाएं और वो कोई बंदा कहे मैं इसके बदले आपको कोई चीज़ नहीं देता, तो आप वो नोट किधर करेंगे? आप Central Bank के पास जा सकते हैं कि भाई आपने स्टेटमेंट दी हुई है आई ओ यू, तो ये नोट मेरा लोग नहीं एक्सेप्ट करते, तो वो आपसे लाजमी एक्सेप्ट करेंगे। इस सेंस में ये Central Bank की लाइबिलिटी बनी। दूसरा बड़ा आइटम लाइबिलिटी साइड पे क्या है? रिजर्व, यानी कि बैंक्स के डिपॉजिट्स। लेकिन बैंक्स के डिपॉजिट से मुराद ये वो डिपॉजिट नहीं है जो बैंक में लोगों के पड़े हैं या इंस्टीट्यूशंस के, नहीं, वो आगे आएंगे। ये रिजर्व्स हैं, ये बैंक्स के डिपॉजिट्स हैं Central Bank के पास, banks deposits with Central Bank. ये किस लिए होते हैं? ये इसलिए होते हैं कि हर बैंक के डिपॉजिट्स जो लोगों के बैंक्स में डिपॉजिट्स होते हैं या इंस्टीट्यूशंस के, उनके ऊपर एक रिक्वायर्ड रिजर्व की रेशो Central Bank सेट करता है। यानी कि सौ रुपया अगर आप बैंक में जमा कराएंगे अपने किसी बैंक में, तो उसका एक खास परसेंटेज Central Bank की तरफ से रिक्वायर्ड रिजर्व में चला जाएगा। तो एक तो रिक्वायर्ड रिजर्व के लिए रिजर्व अकाउंट होता है, दूसरा क्लियरिंग के लिए कि मसलन मैंने आपको एक चेक दिया और मेरा अकाउंट हबीब बैंक में है लेकिन आपका अकाउंट एलाइड बैंक में है, तो जब मैं आपको चेक दूंगा तो आप एलाइड बैंक में उसे डिपॉजिट करेंगे, तो एलाइड बैंक जब हबीब बैंक से क्लेम करेगा कि आपके कस्टमर ने हमें ये चेक दिया है, तो जो स्टेट बैंक के पास एलाइड बैंक का भी अकाउंट होगा और हबीब बैंक का अकाउंट होगा, तो वहां उन दोनों के दरमियान ट्रांजैक्शन होगी। इसके लिए हर कमर्शियल बैंक को या हर डिपॉजिटरी इंस्टीट्यूशन को Central Bank के पास एक अकाउंट मेंटेन करना होता है, उसमें जितनी अमाउंट पड़ी है उसको रिजर्व्स कहते हैं।
और ये कौन हेल्ड किसके होता है? इसके अलावा कि करेंसी जो कमर्शियल बैंक्स के वॉल्ट्स में पड़ी है, जो कमर्शियल बैंक के ऑपरेशन में यूज होती है, जैसे एटीएम मशीन में पड़ी है, वो भी उसके रिजर्व्स का पार्ट हो जाएगा। अब जो रिजर्व्स हैं वो खुद दो टाइप्स के होते हैं, यानी कि जो सेंट्रल बैंक के पास कमर्शियल बैंक के डिपॉजिट्स हैं जिन्हें हम रिजर्व्स कह रहे हैं, वो खुद दो टाइप्स के होते हैं। एक का मैं जिक्र कर चुका हूं, रिक्वायर्ड रिजर्व। और रिक्वायर्ड रिजर्व्स वो होते हैं जो सेंट्रल बैंक की तरफ से कंपल्शन है, यानी कि उसमें कमर्शियल बैंक की कोई चॉइस नहीं है। मैंने कहा सौ रुपया हम जमा करवाएंगे, अगर ten percent required reserve ratio है तो टेन परसेंट सेंट्रल बैंक के पास डिपॉजिट चला जाएगा, कमर्शियल बैंक के पास नाइन्टी रुपीज रह जाएगा। लेकिन एक होता है एक्सेस रिजर्व। एक्सेस रिजर्व से यह मुराद है कि अगर वाकई टेन परसेंट ही रिक्वायर्ड रिजर्व्स हैं और कमर्शियल बैंक ने ट्वेंटी परसेंट रिजर्व्स होल्ड किए हुए हैं, तो जो ऊपर वाला टेन परसेंट है वो एक्सेस रिजर्व्स हो जाएंगे। That is not required by central bank, rather it is a choice of commercial bank. ये कमर्शियल बैंक ने खुद से किया है, ये उसकी अपनी चॉइस है। और याद रखें ये जो एक्सेस रिजर्व्स होते हैं ये उसी तरह है जैसे इंडिविजुअल्स की मनी डिमांड होती है, एक्सेस रिजर्व्स कमर्शियल बैंक्स की या डिपॉजिटरी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की क्या होती है, मनी डिमांड इसको बोलते हैं। जैसे हम लोग ट्रांजैक्शन के लिए और प्रिकॉशन के लिए मनी होल्ड करते हैं, इसी तरह बैंक्स जो हैं वो भी प्रिकॉशन के लिए एक्सेस रिजर्व्स होल्ड करते हैं, ये उनकी मनी डिमांड। ठीक है, आखिर में मैं आपको एक आइडिया देने के लिए कि पाकिस्तान में जो डेटा अवेलेबल है जून 2022 का, उसमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की टोटल मॉनेटरी लाइबिलिटीज कितनी थी और उसमें किसी का किस आइटम का कितना शेयर था। तो जो टोटल रिजर्व मनी, और रिजर्व मनी से मुराद मॉनेटरी बेस या हाई पावर्ड मनी, या इससे मुराद स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी लाइबिलिटीज, यहां पे हम इसका मतलब ये ले रहे हैं। तो ये जून 2022 में था नौ हजार तीन सौ छब्बीस इशारिया पांच अरब, जिसका मतलब बनेगा नौ इशारिया तीन दो छः पांच खरब रुपए। ये टोटल मॉनेटरी लाइबिलिटीज थी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की। इनमें से Currency in Circulation कितना था, इससे थोड़ा सा आप स्टूडेंट्स को ये आइडिया होता जाएगा कि टोटल कितनी लाइबिलिटी है और फिर लाइबिलिटी में करेंसी कितनी है, बैंक्स के डिपॉजिट्स यानी कि रिजर्व्स कितने हैं, ये थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा। तो जो टोटल नौ इशारिया तीन खरब के करीब लाइबिलिटी थी monetary liability State Bank of Pakistan की, उसमें से सात हजार पांच सौ बहत्तर इशारिया पांच अरब यानी कि seven thousand five hundred seventy two point five rupees billion rupees, ये मॉनेटरी लाइबिलिटी में Currency in Circulation का पार्ट।
जो 1229.2 बिलियन रुपीस थे, ये कमर्शियल बैंक्स के या डिपॉजिटरी इंस्टीट्यूशंस के Central Bank के पास रिजर्व्स, जिन्हें हम बैंक्स डिपॉजिट्स कहेंगे विद Central Bank. फिर इसमें एक और आइटम हमने कहा था कि जो कमर्शियल बैंक के पास रिजर्व्स के तौर पे, यानी कि उनके वॉल्ट कैश जिसे कहते हैं, वो कितना था? वो था 429.6 बिलियन रुपीस, यानी कि चार सौ उनतीस इशारिया छः अरब रुपया। और बाकी कुछ अदर डिपॉजिट्स होते हैं, वो एक माइनर आइटम है पचानवे इशारिया तीन अरब रुपया। तो इसका मतलब ये है कि सबसे बड़ा आइटम मॉनेटरी लाइबिलिटीज में क्या है? Currency in circulation. और दूसरे नंबर पे क्या आता है? जो रिजर्व्स हैं कमर्शियल बैंक, वो डिपॉजिट्स जो कमर्शियल बैंक के Central Bank के पास। Thank you.